दोस्तों, buy now pay later यानी कि अभी खरीदो और बाद में भुगतान करो, पेमेंट करो। कई सारी कंपनीज ये फैसिलिटीज अपने कस्टमर्स को दे रही हैं और आज हम इसी के बारे में बात करेंगे कि दरअसल buy now pay later काम कैसे करता है, कितने लिमिटेशंस है, क्या इसके फायदे हैं और ये क्रेडिट कार्ड से कितना डिफरेंट है और क्या आपको इसका इस्तेमाल करना चाहिए। ये सारी पॉइंट्स पर वन बाय वन आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, buy now pay later एक ऐसा ऑप्शन है जिसका इस्तेमाल आपके पास पैसा ना रहते हुए भी कर सकते हैं। चाहे आप शॉपिंग कर लें, चाहे आप फूड ऑर्डर कर लें, चाहे आप ओला उबर से राइड वगैरह ऑर्डर कर लें, क्योंकि बहुत सारे ऐप्स और बहुत सारी companies buy now pay later का ऑप्शंस अपने कस्टमर्स को देती हैं। तो सबसे पहले तो हम जानते हैं कि buy now pay later है क्या, then हम आगे कुछ और पॉइंट्स पर बात करेंगे। तो देखिए, buy now pay later customers को दिया गया एक ऐसा सुविधा है पेमेंट का जिसका इस्तेमाल करके कस्टमर्स चाहे तो अलग-अलग प्लेटफॉर्म से शॉपिंग कर सकता है, चाहे तो फूड ऑर्डर कर सकता है, चाहे तो ओला उबर की राइड बुक कर सकता है। आज के डेट में कहें तो फोन पे वगैरह पर भी, अमेजोन पे वगैरह पर भी buy now pay later का ऑप्शन मिल जाता है। तो अलग-अलग तरह से buy now pay later का इस्तेमाल किया जा सकता है। इसमें कस्टमर को टाइम मिल जाता है रीपेमेंट करने का, वो 15 से 20 दिनों का होता है। अलग-अलग सर्विस प्रोवाइडर का ये टाइम डिफरेंट होता है, किसी का 15 दिन, किसी का 18 दिन, किसी का 20 दिन, इस तरह से टाइम मिल जाता है, जिसका फायदा कस्टमर्स उठाते हैं कि आज कोई शॉपिंग कर लिया, आज कुछ परचेज कर लिया और आज से 15 से 20 दिन बाद हम उसका रीपेमेंट कर देते हैं, जिसमें किसी भी तरह का कोई इंटरेस्ट वगैरह नहीं देना पड़ता है। अब बात करते हैं कि buy now pay later से आप क्या-क्या परचेज कर सकते हैं, क्या-क्या शॉपिंग कर सकते हैं। तो जैसे कि मैंने शुरू में ही आपको कुछ पॉइंट्स बता दिए कि आप ई कॉमर्स वेबसाइट से शॉपिंग कर सकते हैं, आप चाहें तो फूड वगैरह भी ऑर्डर कर सकते हैं, आप चाहें तो ग्रोसरी वगैरह भी ऑर्डर कर सकते हैं। बहुत सारी ऐप्स हैं, बहुत सारी कंपनीज हैं जो अलग-अलग category wise buy now pay later का ऑप्शंस अपने कस्टमर्स को देती हैं ताकि कस्टमर्स इसका ज्यादा से ज्यादा फायदा उठा सके और एक टाइम ड्यूरेशन के अंदर अंदर इंटरेस्ट फ्री रीपेमेंट कर सके। अब बात करते हैं कि buy now pay later service opt करने से पहले आपको किन-किन चीजों पर ध्यान रखना चाहिए। तो देखिए, सबसे पहला पॉइंट जो आपको ध्यान में रखना है वो ये कि आपका जो इनकम है वो इनकम एक फिक्स टाइम में होनी ही चाहिए, क्योंकि उसी हिसाब से आप चाहें तो buy now pay later से शॉपिंग करें और जब आपका इनकम हो जाए आप उसका रीपेमेंट कर दें, क्योंकि लेट पेमेंट करने पर बहुत हेवी चार्ज लगता है। और चार्ज की बात करें तो लगभग 30% तक का interest annually buy now pay later पर लगता है। इसके साथ साथ आपके सिविल स्कोर पर भी इंपैक्ट पड़ता है, जो कि इन the future आपके लोन एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर देता है, यानी कि बड़ा ही प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो यह चीज बिल्कुल ध्यान में रखें कि किसी भी तरह से लेट ना हो सके, क्योंकि लेट इंटरेस्ट तो लगेगा ही लगेगा, बल्कि लेट चार्ज भी लगता है।
Buy now pay later जो सर्विस प्रोवाइडर्स होते हैं उनका इनकम ही इन्हीं सारी चीजों से है कि अगर कोई लेट करता है तो लेट पर इंटरेस्ट लगेगा, लेट फी लगेगा। जितना ज्यादा लेट करेंगे उस हिसाब से आपके ऊपर इंटरेस्ट लगता ही जाएगा। तो ये बड़ा ही नुकसान हो जाता है अगर किसी भी तरह से आप buy now pay later का पेमेंट मिस कर देते हैं, डिले कर देते हैं, आप लेट कर देते हैं। अब बात करते हैं कि buy now pay later versus credit card, दोनों में से बेहतर कौन सा है। तो देखिए, buy now pay later अपने जगह पे ये ठीक है और क्रेडिट कार्ड अपने जगह पे वो ठीक है। दोनों का कंपैरिजन एक दूसरे से नहीं हो सकता क्योंकि दोनों के अपने फायदे हैं और दोनों के अपने अपने नुकसान भी हैं। पॉइंट वाइज अगर हम बात करें तो सबसे पहला पॉइंट हम रखेंगे लिमिटेशंस की। तो buy now pay later में लिमिटेशंस है, यानी कि आप कुछ ही जगहों पे परचेज कर सकते हैं, आप सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन ही पेमेंट कर सकते हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर क्रेडिट कार्ड के केस में देखें तो आप क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल हर जगह पे कर सकते हैं, चाहे ऑफलाइन हो, ऑनलाइन हो, पेट्रोल पंप हो, इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन हो, हर तरह का ट्रांजैक्शन आप क्रेडिट कार्ड से कर सकते हैं। दूसरा पॉइंट पर बात करते हैं फीस। तो buy now pay later पर किसी भी तरह का कोई फीस नहीं लगता, लेकिन वहीं दूसरी तरफ क्रेडिट कार्ड के केस में देखें तो एनुअल फीस देना पड़ता है, जो कि अलग-अलग कार्ड का अलग-अलग चार्ज होता है। कोई चार सौ रुपये लगता है, किसी का पांच सौ रुपये, किसी का पांच हजार रुपये एनुअली फी क्रेडिट कार्ड पर पेमेंट करना पड़ता है। अब बात करते हैं अगला पॉइंट यानी कि लेट पेमेंट इंटरेस्ट के बारे में। तो buy now pay later पर तीस प्रतिशत तक का लेट पेमेंट इंटरेस्ट एनुअली लगता है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ क्रेडिट कार्ड के बारे में बात करें तो क्रेडिट कार्ड पर लेट पेमेंट इंटरेस्ट छत्तीस प्रतिशत से लेकर के पैंतालीस प्रतिशत के बीच में लगता है, यह भी एनुअली है। तो buy now pay later के मुकाबले क्रेडिट कार्ड पर जो लेट पेमेंट इंटरेस्ट लगता है वो ज्यादा लगता है। अगर किसी क्रेडिट कार्ड पर पैंतालीस प्रतिशत का एनुअल इंटरेस्ट लगता है तो वो बहुत ज्यादा हो जाता है। ये यूं कहें कि वन पॉइंट फाइव टाइम्स ज्यादा हो गया buy now pay later के मुकाबले। अगला और आखिरी पॉइंट की बात करें तो वो है क्रेडिट लिमिट। तो आपको buy now pay later पर लिमिट बड़ा ही कम मिलता है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ क्रेडिट कार्ड पर बात करें तो एक लाख, डेढ़ लाख, दो लाख, ढाई लाख, तीन तीन लाख तक का लिमिट मिल जाता है। तो यहां पर भी buy now pay later and credit card में बड़ा ही डिफरेंसेस देखने को मिल रहा है। अब बात करते हैं कि आपको इन दोनों में से किसका इस्तेमाल करना चाहिए। तो देखिए, दोनों अपने जगह पे सही हैं, दोनों के फायदे भी हैं, दोनों के नुकसान भी हैं। ये डिपेंड करता है कि आपका किस तरह का इस्तेमाल है। ज्यादातर अगर आप शॉपिंग करते हैं, ऑनलाइन वगैरह ऑर्डर प्लेस करते हैं, तो हमारा रिकमेंडेशन होगा कि आप buy now pay later को यूज करें, क्योंकि यहां पर आपको एक फायदा मिल जाएगा और वो है नो एनुअल फी, क्योंकि buy now pay later पर किसी भी तरह का कोई एनुअल चार्ज, एनुअल फी नहीं लगता है, क्रेडिट कार्ड पर लगता है। लेकिन आपका अलग-अलग तरह का इस्तेमाल है, कभी ऑफलाइन, कभी ऑनलाइन, कभी पेट्रोल पंप, कभी इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन, तो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए क्रेडिट कार्ड ही बेहतर है। क्रेडिट कार्ड से ही आप इन सारे जगहों पे इस्तेमाल कर सकते हैं जिसमें आपको एनुअल चार्ज भी देना पड़ेगा और अगर आप रीपेमेंट करने में लेट करते हैं तो आपको हेवी इंटरेस्ट भी देना पड़ सकता है। तो बस यही कुछ था आज के इस वीडियो में। इससे रिलेटेड अगर कोई सवाल हो, क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोग साथ शेयर करें और इसी तरह के वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें।